अपनी मेहरारू को शॉपिंग कराने में बन जाता है बिल का एक फाइल, हम समझेंगे hypersonic missile. क्या hypersonic missile? देखिए सबसे पहले हम समझते हैं ये hypersonic missile होता क्या है। hypersonic missile ऐसी missile होती है जो कि साउंड की भी स्पीड से पाँच गुना से भी ज़्यादा तेज चलती है, उसी को हम कहते हैं hypersonic missile. इस hypersonic missile को लॉन्च करने के लिए एक व्हीकल की ज़रूरत होती है और जब इसको लॉन्च किया जाता है फिर इसमें टारगेट सेट किया जाता है कि इसको कहाँ पर जाकर गिरना है, वहीं पर ही जाकर आपका hypersonic missile गिरता है। अब बिन बताइए hypersonic missile कहीं पर भी जाकर गिरेगा नहीं, तो इसमें भैया टारगेट सेट किया जाता है, यहाँ पर आपको जाकर गिरना है तो वहीं पर ही जाकर आपका hypersonic missile गिरेगा। अब जैसे कि मान लीजिए आपको hypersonic missile अपनी वाली पर गिराना है, ठीक है, जो आपकी वाली है उस पर hypersonic missile गिराना है, बहुत परेशान करती है आपको, तो अगर उस पर hypersonic missile गिराना है तो आपको सेट करना पड़ेगा अपनी वाली, फिर आपकी वाली पर जाकर वो hypersonic missile गिरेगा, समझ गए। तो इस तरीके से hypersonic missile को लॉन्च किया जाता है। और ये जो hypersonic missile है ये अपने साथ परमाणु हथियारों को भी ले जाने की क्षमता रखती है। और जो hypersonic missile है उसका टेस्ट यानी कि परीक्षण 2021 में अगस्त के महीने में चाइना देश ने किया था। 2021 के अगस्त के महीने में चाइना देश ने hypersonic missile का टेस्ट किया था और जब इसका टेस्ट किया था तो जो hypersonic missile है वो पूरी दुनिया का एक बार चक्कर लगाई थी और फिर जो hypersonic missile में टारगेट फिक्स किया गया था कि hypersonic missile को यहाँ पर जा गिरना है, वहाँ पर hypersonic missile जाकर नहीं गिरा था, बल्कि वहाँ से 30 से 35 किलोमीटर दूर जा गिरा था। लेकिन भाई ये खुद में भी एक अचीवमेंट है, भले ही 30 से 35 किलोमीटर जा दूर गिरा हो, लेकिन चाइना के लिए खुद में एक अचीवमेंट है ये। और जैसे ये बात अमेरिका को पता चली कि जो चाइना है वो hypersonic missile का टेस्ट किया है यानी कि परीक्षण किया है, तुरंत ही अमेरिका देश तो भैया पूरा हिल गया, ऐसे मूड़ी खजुआने लगा, कहा रे भगवती धरा, कैसे इतने कम समय में इतना ग्रो कर सकता है चाइना। तो जो अमेरिका वो पूरा भैया हिल गया। और जैसे ही चाइना को पता चला कि अमेरिका हिल गया, तुरंत चाइना कह रहा भैया हमने तो कोनो hypersonic missile का टेस्ट ही नहीं किया, बल्कि हम तो एक एयरक्राफ्ट का टेस्ट कर रहे थे। एयरक्राफ्ट का मतलब होता है ऐसा चीज़ जो कि उड़ने में सक्षम हो, जैसे कि आपका एरोप्लेन हो गया, हेलीकॉप्टर हो गया। तो चाइना कह रहा है भैया हम तो एक एयरक्राफ्ट का टेस्ट कर रहे थे, hypersonic missile का टेस्ट नहीं कर रहे थे। अब जो चाइना है हम लोग को बकलोल बना रहा है, हम लोग को बहका रहा है कि भैया हम hypersonic missile का टेस्ट नहीं कर रहे थे। लेकिन जैसे ही ये अमेरिका देश जाना कि चाइना hypersonic missile का परीक्षण किया है, टेस्ट किया है, तुरंत अमेरिका देश तो भैया पूरा दंग रह गया। अब क्यों दंग रह गया? वो इसलिए दंग रह गया क्योंकि जो अमेरिका का एंटी missile डिफेंस सिस्टम है ना, एंटी missile डिफेंस सिस्टम, उसका रेडार भी इस hypersonic missile को कैच नहीं कर सकता। इसलिए जो आपका अमेरिका देश है वो पूरा दंग रह गया। और अब आप लोग के अंदर एक क्वेश्चन उठ रहा होगा कि भैया ये जो hypersonic missile है ये एक नई नई टेक्नोलॉजी है। तो भैया ये नई नई टेक्नोलॉजी नहीं है, ठीक है। अब देखिए, अब हमने hypersonic missile के बारे में तो सब कुछ समझ गए, लेकिन hypersonic missile की तरह एक और missile होती है जिसको कि हम कहते हैं ballistic missile.
या जो ballistic missile होती है ये भी साउंड की स्पीड से यानी कि ध्वनि की गति से भी ये भी तेज चलती है, और जो हमारी hypersonic missile होती है ये भी साउंड के स्पीड से तेज चलती है। फिर क्यों हम ballistic missile को ballistic missile कहते हैं और hypersonic missile को क्यों हम hypersonic missile कहते हैं, इन दोनों में क्या अंतर होता है अब हम उसको समझते हैं। ballistic missile साउंड की स्पीड से तेज चलता है और hypersonic missile भी साउंड की स्पीड से तेज चलता है। जो ballistic missile होता है, अगर इसमें कोई टारगेट सेट कर दिया गया है फिर उसको आप नहीं बदल सकते, सेट टारगेट नहीं बदला जा सकता किसमें, ballistic missile में। और जो hypersonic missile होता है इसमें जो टारगेट सेट कर दिया जाता है उसको आप बदल भी सकते हो, यानी कि सेट टारगेट बदला जा सकता है। अब इसको हम एक एग्जाम्पल की मदद समझते हैं, फिर आप अच्छे से समझ जाएंगे। देखिए, मान लीजिए आपके पास ballistic missile है, आपको दागना है पहलकी वाली के ऊपर, तो आप ballistic missile में सेट करोगे पहलकी वाली, ठीक, तो ये जो ballistic missile है पहलकी वाली के ऊपर जा गिरेगा। लेकिन मान लीजिए ये ballistic missile जा ही रहा है, फिर आप बीच में सिला गए क्या पहलकी वाली के ऊपर गिराऊँ, दूसर की वाली के ऊपर गिरा देता हूँ। तो अगर आप सिला गए और आप उसका बदलना चाहते हो टारगेट ballistic missile का, तो आप नहीं बदल सकते, ठीक। लेकिन अगर आपके पास hypersonic missile है और hypersonic missile में आप सेट कर दिए हो पहल की वाली, तो पहल की वाली के ऊपर तो जा रहा है ये hypersonic missile, लेकिन आप बीच में सिला के क्या पहल की वाली के ऊपर बड़ी सीधी सादी है, दूसर की वाली के ऊपर गिरा देता हूँ। तो जब अगर मान लीजिए आप सिला गए तो आप फिर से उसका टारगेट बदल सकते हो, दूसर की वाली तुरंत इसे जा रहा है पहले की वाली घूम जाएगा, दूसर की वाली के ऊपर चला जाएगा आपका hypersonic missile. तो इसमें जो टारगेट सेट किया गया है उसको आप बदल भी सकते हो। ये अंतर होता है ballistic missile और hypersonic missile में। ये जो ballistic missile होता है इसको जहाँ से छोड़ा गया है और जहाँ पर जा गिरेगा ना उसको पता किया जा सकता है, ballistic missile को इसको ट्रैक किया जा सकता है कि ये कहाँ पर जा गिरेगा। इसी कारण ये जो ballistic missile होता है इसको एंटी missile डिफेंस सिस्टम के रडार के अंदर इसको पकड़ा जा सकता है, ठीक। इसको एंटी missile डिफेंस सिस्टम के अंदर ballistic missile को पकड़ा जा सकता है। और यहीं पर जो आपका hypersonic missile है इसको एंटी missile डिफेंस सिस्टम के अंदर नहीं पकड़ा जा सकता। किसको? hypersonic missile को, क्योंकि जो hypersonic missile है इसका आप टारगेट जो सेट किए उसको बदल भी सकते हो, जिसके कारण इसको एंटी missile डिफेंस सिस्टम के अंदर नहीं पकड़ा जा सकता और ballistic missile को एंटी missile डिफेंस सिस्टम के रडार के अंदर पकड़ा जा सकता है। यही अंतर होता है आपका ballistic missile और hypersonic missile के अंदर। अब देखिए, अब आपको इसमें कौन सबसे ज़्यादा आधुनिक, कौन सबसे ज़्यादा तगड़ा लग रहा है? तो भाई ये तगड़ा लग रहा है hypersonic missile, इसलिए इसका नाम हाइपर रखा गया है। क्या रखा गया? hypersonic missile. अब देखिए ये जो hypersonic missile है ये परमाणु हथियारों को भी ले जाने की क्षमता रखता है। अब बहुत लोगों के अंदर ये क्वेश्चन आ रहा होगा कि ये जो hypersonic missile है क्या इससे आपको कुछ खतरा हो सकता है, किसी और को कोई खतरा हो सकता है hypersonic missile से? इसको अब हम समझते हैं। देखिए जो hypersonic missile है वो भले ही परमाणु हथियारों या फिर परमाणु बम ले जाने की क्षमता रखता है, लेकिन कोई भी देश परमाणु बम यूज़ नहीं करता।
अगर कोई देश परमाणु बम यूज़ करता है तो भैया दूसर को देश यूज़ करेगा, क्योंकि देखेगा थोड़ी ना परमाणु बम गिरा दिए छोड़ो। भैया ऐसे नहीं होता है, अगर कोई देश परमाणु बम गिराए तो दूसर को देश गिराएगा और दोनों को इतना नुकसान होगा, दोनों देश को इतना नुकसान होगा कि उनको फिर से रिकवर करने में, फिर से जिस स्टेज पे हैं उस स्टेज में पहुंचने में उनको कई साल लग जाएंगे। इसलिए कोई भी परमाणु बम का यूज़, परमाणु बम, परमाणु हथियार का यूज़ कोई नहीं करता। तो ये जो hypersonic missile है इससे हमें कोई वैसे ज़्यादा कुछ खास फ़र्क नहीं पड़ने वाला है hypersonic missile से। I hope आपको ये समझ में आया होगा hypersonic missile और ballistic missile. यहाँ पर होती है वीडियो एंड। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो अपनी वाली के पास करिएगा सेंड, दिखा दीजिएगा ballistic missile और hypersonic missile. तो यहाँ पर होती है वीडियो एंड, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।